हलो दोस्तो इस चैनल में आपका बहुत बहुत सवागत है आज वीडियो लेकर आया हूँ दुश्मन को पागल कर देने का टोटका दोस्तो दुश्मन को पागल कर देने का यह उपाए बहुत ही आसान तरीका है यह उपाए आप घर बैठ कर भी बड़े आसान तरीके से कर सकत हैं दोस्तों सबसे पहले आपने एक काला कपड़ा बिच्छा कर दो शैतान की फोटो रखनी होगी और एक बीच में दिया लगा देना दोस्तों हमारे चैनल को लाइक और सस्क्राइब जुरूर करें जिससे आने वाली आपको वीडियो मिलती रहें और हमारे चैनल को जादा से जादा शेयर जुरूर करें दोस्तों आज जो वीडियो मैं लेकर आया हूँ यह वीडियो दुश्मन को पागल कर देने का उपाए टोटका है यह उपाए आप घर बैठकर बड़े आसान तरीके से कर सकते हैं दोस्तों इसमें आपको करना क्या होगा अपने दुश्मन की सिरफ फोटो ही चाहिए और एक दिया चाहिए चोटी सी मटकी लेनी होगी और सबसे पहले अपने को दिया जला दें कि दोस्तों घी का दिया नाजलाएं अगर अपने दुश्मन को पागल कर देने का आप उपाए कर रहे हैं तो एक चोटा सा तेल का दिपक लगाएं और अपने दुश्मन की अपने दुश्मन की फोटो अपने पास में रखें और डाइसो गराम काले उड़त की दाल आपको ले भी होगे और उसके अंदर आपको एक एक के दोदो के सिक्के कम से कम भी आपको ग्यारा लेने होगे या पांक से ग्यारा सिक्के आप ले सकते हैं दोस्तो उस जैसे की मैंने सिक्के लिये हैं उस काले उड़त की डाल में डाल दें और यह उपाए आपको घर बैठ कर शनिवार की रात को ही करना होगा दोस्तो अगर आप अपने दुश्मन को पागल या बिमार कर देना चाते हैं तो यह उपाए गर बैठ कर कर सकते हैं यदि आप गलत मियत से यह उपाए कर रहे हैं तो आपके उपर उल्टा भी हो सकता है और हमारे चैनल की कोई गैरंटी वैरंटी नहीं होगी दोस्तो उस दुश्मन की फोटो के उपर काले उड़त की डाल और कुछ जो इसके अंदर सिक्के हैं उसकी फोटो के उपर इस परकार से बिच्छा दें दोस्तो यह करने से आपका दुश्मन पागल हो जाएगा और आपका दुश्मन बिमार हो जाएगा दोस्तो यह करने के बाद में आपको एक मंत्र बोलना होगा वह मंत्र आपको कॉल करने पर ही दूख दिया जाएगा क्योंकि इसका गलत परियोग करने से बहुत ही दुरगटना हो सकती है दोस्तों यह उपाए बहुत ही सिंपल होगा सिरफ इसको पाँच मिनट के लिए इसी परकार से रखे रहने दिन उसके बाद में उसकी फोटो को नीचे से जहां पे उसके पैर होंगे वहां से उसको उठाना होगा और उसको इस परकार से फोल्ड कर दें और एक चक्कू लें दोस्तों उस चक्कू से उसकी फोटो में इस परकार से मंत्र बोलते हुए मंत्र बोलते हुए उसकी फोटो को इस परकार से काट दें दोस्तों यह काटने के बाद उस दिपक के उपर से और शैतान के उपर से साथ बार घुमा दे। उसको इस प्रकार से उस छोटी सी मटकी में जला दें। दोस्तों यह क्रिया बहुत ही आसान तरीके से घर बेट कर सकते हैं। इससे आपका दुश्मन आपके भश में भी हो जाएगा। दोस्तों हमारे चैनल को लाइक और सस्क्राइब जुरूर करें जिसे आने वाली वीडियो आपको मिलती रहें। और जादा जानकारी के लिए सक्रीन पर दिये गें नमबर पर संप्रक करें। धन्यवाद दोस्तों। उल्यवाद हो ढौत हो जाएग हो पर करें। थघार